So hello friend, this is Vikas and welcome to Vikas teaching academy. दोस्तों बात कर लेते हैं यूपीएसआई वैकेंसी 2021 से रिलेटेड संभावित परीक्षा कब होगी। तो देखिए मैं आपको बता दूं, यूपीएसआई की परीक्षा अभी होना संभव नहीं है। परीक्षा अक्टूबर से पहले नहीं हो पाएगी। जो भी जानकारी मिली है वो यही जानकारी है कि आपकी परीक्षा अक्टूबर में ही संपन्न हो पाएगी। देखिए दोस्तों, यूपीएसआई भी भर्ती जो है कई तरीके से कोर्ट में घिरी हुई है और यूपीएसआई के जब आवेदन हुए थे तो दो तीन बार आवेदन भी बढ़े थे, तो इस वजह से इसकी परीक्षा में भी जायज़ बात है विलंब होना। हालांकि सरकार चाह रही है कि वर्ष इस वर्ष मतलब 2021 में ये भर्ती कंप्लीट कर दी जाए, लेकिन दोस्तों जब परीक्षा ही अक्टूबर में होगी तो आप लोग ये मान के चलिए भर्ती होना जो है मुश्किल है। फ़िलहाल जो है 2022 चुनाव से पहले ये भर्ती आपको पूरी देखने को मिल सकती है। बाकी दोस्तों मैं आपको बता दूं, 15 लाख से 16 लाख अभ्यर्थियों ने जो है आवेदन किया है और यूपीएसआई में आपको पता ही होगा लगभग 9000 पोस्टें हैं। तो दोस्तों कंपटीशन बहुत ज़्यादा है और इसमें 20% जो है महिलाओं के लिए आरक्षित भी हैं। तो देखिए जो है ऐसे ही सीटें कम हो जाती हैं। फ़िलहाल महिलाओं के लिए आरक्षित होना भी जायज़ है और महिलाओं को भी मौका मिलना चाहिए यूपीएसआई वैकेंसी में। दूसरी बात कि परीक्षा मैंने आपको बता ही दिया कि अक्टूबर में प्रस्तावित होगी परीक्षा, लेकिन देखिए अगर आप लोग जो है जो भी अभ्यर्थी यूपीएसआई की तैयारी कर रहे हैं वो कहीं ना कहीं अगर शासन पर या जो भी आपकी कंडक्टिंग अथॉरिटी है उस पर दबाव बनाते हैं परीक्षा को जल्द करवाने को लेकर, तब देखिए यूपीएसआई से संबंधित कुछ भी आपको सकारात्मक मिल सकता है। अन्यथा की स्थिति में ये पंचवर्षीय योजना भर्ती बनेगी ही बनेगी। जिस तरीके से 2016 की भर्ती बनी थी, ये भी पंचवर्षीय योजना बनना तय है अगर आप लोग जो है एक्टिव ना हुए तो। बाकी दोस्तों जैसी भी जानकारी होगी हमारे चैनल के माध्यम से आपको बता दी जाएगी। तब तक आप लोग अपनी तैयारी जारी रखिए, ज़ोरों शोरों से करिए। कंपटीशन बहुत है दोस्तों, वैकेंसीज कम है और यूपीएसआई अगर आपका टारगेट है तो उस हिसाब से आप लोग तैयारी करिए। बाकी कोई भी आपको जो है समस्या हो वो हमारे चैनल के माध्यम से आपको बता दी जाएगी, आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you friend, जय हिंद, जय भारत।